Hello students, good afternoon all of you and welcome to the Global World. So यहाँ पर primary teacher bhrtee से रिलेटेड एक अपडेट आया है, तो देख लेते हैं। भास्कर एनालिसिस ने ये पूरा बताया है किस तरीके से क्या भर्ती यहाँ पर हो रही है। स्कूल और शिक्षा जनजाति विभाग की भर्ती के लिए संयुक्त काउंसलिंग यहाँ पर करवाई जा रही है। एसटी वर्ग में दस हज़ार बयासी पोस्ट पर केवल 9,315 उम्मीदवार जो है जिन्होंने क्वालिफाई किया है, जबकि दूसरे वर्गों में से 97% तक ज़्यादा पात्र उम्मीदवार यहाँ पर बताए जा रहे हैं। एक एनालिसिस हम लोग यहाँ पर भी देख सकते हैं। प्रदेश में सरकारी स्कूलों में प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। स्कूल शिक्षा विभाग और जनजातीय विभाग के 18,527 पदों पर भर्ती होनी है, है ना। तो यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया है कि इनमें से अनुसूचित जाति यानी एसटी वर्ग के लिए जितने पदों की वैकेंसी निकाली है उसके बराबर उम्मीदवार भी नहीं है। मतलब जितने स्टूडेंट एसटी पद के लिए जितनी वैकेंसी है उतने स्टूडेंट ने क्वालिफाई भी नहीं किया है। तो ये चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। यह भर्ती प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 में क्वालिफाई उम्मीदवारों की मेरिट के आधार पर की जा रही है। इस पात्रता परीक्षा में एसटी वर्ग के क्वालिफाई उम्मीदवारों की संख्या 9315 है, जबकि टोटल खाली पद देखें तो दस हज़ार बयासी पद है, यानी कि सात सौ सड़सठ पद अभी भी खाली है। तो अब ये जो खाली पद होते हैं ये डायरेक्टली दूसरे स्टूडेंट से ना भरते हुए नई भर्ती प्रक्रिया निकालकर उसके माध्यम से इनको भरा जाता है। ठीक है, तो वही बताया गया है इसके अंदर कि वापस से नई भर्ती निकाली जाएगी और उसके बेसिस पर जो ये सारे पदों को भरा जाएगा। अगर आप देखें तो इसमें ओपन कोटे और महिला कोटा दोनों में पात्र उम्मीदवारों की कमी है। जो क्वालिफाइड है वे दस्तावेज सत्यापन में सफल होते हैं तो उन्हीं की नौकरी या उन्हीं का सिलेक्शन यहाँ पर पक्का हो पाएगा। और ये पूरा एक एनालिसिस यहाँ पर दिया गया है, ओवरऑल पद और उम्मीदवार कितने हैं, कितने पद आए थे अनारक्षित से और कितने स्टूडेंट यहाँ पर क्वालिफाई कर पाए हैं। यहाँ पर स्पेसिफाई इन्होंने महिला को भी कर दिया कि महिला में अनारक्षित यानी कि अनरिजर्व्ड एससी के, एसटी के, ओबीसी के, ईडब्ल्यूएस के कितने पद थे और यहाँ पर स्पेसिफाई भी कर दिया मेल के लिए भी। तो अगर आप देखना चाहते हैं कंप्लीट एनालिसिस हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि ओवरऑल यहाँ पर मेंशन किया गया है तो ओवरऑल में यही चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई है कि टोटल कितने पद है। तो इसमें अगर आप सेकंड नंबर पे एसटी का देखें तो दस हज़ार बयासी पद है, जिसमें से 9,315 पद यहाँ पर खाली है, राइट। और इसी तरीके से फीमेल का यदि आप देखें तो एसटी में भी यहाँ पर भी सेम हुआ है कि पद यहाँ पर बचे हुए रह गए और सेम यहाँ पर ओपन वैकेंसी पुरुष की देखें तो यहाँ पर भी पाँच हज़ार चौहत्तर में से केवल 4,930 पद भरे हैं, बाकी सारे पद यहाँ पर खाली रह गए हैं। ठीक है, तो यही चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। अब जो शुरुआती टॉपर है उनको तो यहाँ पर नौकरी मिल जाएगी। देखो इसमें ये मेंशन किया गया है कि यहाँ पर केवल 2.88 से लेकर 8.66% अगर टोटल 100% वैकेंसीज का हम लोग निकालें तो केवल यही पद जो है यहाँ पर इनसे भरे जाएंगे, है ना। तो इसमें ये पता चल रहा है कि जितने भी टॉपर्स होंगे जो, जिनकी स्कोर या जिनकी रैंक बहुत अच्छी है, केवल वही यहाँ पर इसको क्वालिफाई कर पाएंगे। और यदि आप एनालिसिस देखना चाहें तो अठारह हज़ार पाँच सौ टोटल पद, टोटल वैकेंसी थी और कितने स्टूडेंट यहाँ पर क्वालिफाई कर चुके हैं, 1.94 लाख स्टूडेंट इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर चुके हैं। ठीक है, अभी क्या प्रोसेस यहाँ पर चल रही है, तो दोनों विभाग की भर्ती के लिए संयुक्त काउंसलिंग प्रक्रिया वेबसाइट के माध्यम से आयोजित की जा रही है। दोनों विभागों ने गेस्ट टीचर के लिए 25% पद आरक्षित किए हैं, इसलिए कितने गेस्ट फैकल्टी क्वालिफाई हुए हैं, इसके लिए गेस्ट फैकल्टी की श्रेणी में आने वाले आवेदकों को 24 नवंबर तक यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है। उसके बाद की प्रोसेस जो है आपकी 25 तारीख से स्टार्ट होगी। अच्छा, अब इसी से रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन भी है कि कुल पदों में से सबसे ज़्यादा पद एसटी कैटेगरी के हैं, जो कि आपने यहाँ पर देखा। तो यहाँ पर अदर जो कैटेगरी के हैं उनको इससे कोई दिक्कत नहीं है कि आप एसटी को कितने भी दीजिए, लेकिन आप पदों की संख्या बढ़ाकर यहाँ पर इक्यावन हज़ार कर दीजिए। तो यही डिमांड अभी सब जगह चल रही है कि आप क्या करिए, पदों की संख्या को यहाँ पर और इंक्रीज़ करें ताकि जो अदर कैटेगरी है या जो अनरिजर्व्ड है उनको भी यहाँ पर मौका मिल सके। ओके, तो ये कंप्लीट एनालिसिस यहाँ पर पेपर के द्वारा किया गया था, जो कि आज के सेशन में हम लोगों ने देखा। आई होप कि इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी रही हो, इम्पॉर्टेंट रही हो। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में, एक एनालिसिस और हम लोग यहाँ पर करेंगे, जो अभी माध्यमिक शिक्षक भर्ती की जो लिस्ट आई है उससे रिलेटेड एक एनालिसिस और हम लोग आगे वाले सेशन में कंप्लीट करेंगे। ओके, तो सेशन को ओवर करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.